नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. ईडी भाजपा की एक बीड़ी है जिसे वह जब चाहे तब सुलगा लेती है। दो फूंक मारती है और फिर राख झाड़ कर रख देती है। आपको लग रहा होगा ये कोई सस्ती कविताई है, लेकिन नहीं हुजूर, आप ही बताइए, देश के बैंकों का हजारों हजार करोड़ रुपया लूटकर भाग गए धन्ना सेठों के घरों पर कभी ईडी ने छापा मारा था? आपको कुछ याद आता है क्या कि ईडी ने कभी सत्रह बैंकों को नौ हजार करोड़ से ज्यादा का चूना लगाकर मोदी की नाक के नीचे से विदेश भाग गए विजय माल्या पर कभी ईडी ने छापा मारा हो? यह पैसा देश का पैसा था। आपको कुछ याद आता है क्या कि भारत के बैंकों का तेरह हजार छह सौ करोड़ रुपया लूटकर भाग गए कट्टर राष्ट्रवादी नीरव मोदी एंड कंपनी के घरों पर कभी ईडी ने छापा मारा हो? आपको कभी याद आता है क्या कि सात हजार करोड़ रुपया गड़प करके उड़ जाने वाले जतिन मेहता की कॉलर कभी ईडी ने पकड़ी हो? हजार दो हजार करोड़ लूटकर मौज करने वालों को तो जाने दीजिए, एक दिन में नहीं हुई थी ये लूटें, देश को धीरे धीरे खोखला किया गया। लेकिन भाजपा की बीड़ी बोले तो ईडी, इनकम टैक्स, सीबीआई को होश नहीं था कि भारत के ये लुटेरे एक दिन देश छोड़कर भाग जाएंगे, क्योंकि बीड़ी अपने आप नहीं सुलगती हुजूर, उसके लिए माचिस की जरूरत पड़ती है और ईडी की माचिस दीनदयाल उपाध्याय मार्ग की छह नंबर हवेली से सुलगती है। लेकिन आज इसका जिक्र करने के पीछे वजह क्या है? वजह यह है कि देश की एक पत्रकार हैं राणा अय्यूब, आप जानते होंगे, उन्होंने किसी जमाने में दो करोड़ उनहत्तर लाख रुपए का चंदा जमा किया। इस पर ईडी की बीड़ी सुलगी हुई है और खाली सुलगी हुई नहीं है, सुलग कर मशाल हो गई है। भारत की जनता का हजारों हजार करोड़ रुपया लूटने वालों पर बुझी रहने वाली बीड़ी मतलब ईडी एकदम भभक रही है। उसने दिन रात जांच करते हुए चार्जशीट फाइल कर डाली कि मिलॉर्ड, इस औरत को सजा देना बहुत जरूरी है। माल्या, नीरव मोदी, जतिन मेहता, संदेसरा को बाद में देख लेंगे, पहले इसको सबक सिखाइए। बहुत टिपिर टिपिर करती है। अब राणा अय्यूब के खिलाफ लगे आरोपों का सिर पैर भी समझ लीजिए। ईडी ने आरोप लगाया है कि अप्रैल दो हज़ार बीस से राणा अय्यूब ने चैरिटी के जरिए धन एकत्र करने के मकसद से तीन अभियान शुरू किए। इन अभियानों से उन्हें कुल दो करोड़ उनहत्तर लाख रुपए की रकम हासिल हुई। ईडी के मुताबिक राणा अय्यूब ने यह रकम झुग्गी बस्ती में रहने वालों, किसानों, असम, बिहार और महाराष्ट्र में राहत कार्य और कोविड 19 से प्रभावित लोगों की मदद के लिए जुटाई गई, लेकिन उन्होंने इसका एक हिस्सा अपने पिता और अपनी बहन को भेज दिया।
एजेंसी ने आरोप लगाया कि राणा अय्यूब ने 50 लाख रुपए की एफडी कर दी और 50 लाख रुपए एक नए बैंक खाते में भेज दिए। जांच में पाया गया कि राहत कार्य के लिए केवल 29 लाख रुपए का उपयोग किया गया था। मतलब ईडी की बात को ही पूरा सच मान ले तो भी कुल मामला 2 करोड़ 40 लाख रुपए का बनता है। इसमें एक भी रुपया उन्होंने राष्ट्रवादी भगोड़ों की तरह किसी बैंक से नहीं लिया, कोई कर्जा नहीं लिया, किसी से फर्जीवाड़ा करके नहीं लिया, किसी से जबरदस्ती करके नहीं लिया, जिनके खिलाफ ईडी की बीड़ी कभी नहीं सुलगी। फिर चवन्नी के मामले में राणा अय्यूब के खिलाफ ईडी की बीड़ी सुलग कर मशाल कैसे हो गई, ये भी बताते हैं। क्योंकि राणा अय्यूब के खिलाफ बीड़ी मतलब ईडी तक शिकायत जिसके जरिए पहुंची थी, उसका नाम है विकास सांकृत्यायन। नहीं नहीं, विकास का मतलब यहां डेवलपमेंट से बिल्कुल नहीं है। ये वाला विकास हिंदू आईटी सेल नाम का एक बहुत भारी भरकम संगठन चलाता है। यह पिछले साल यानी 2021 की बात है। ईडी की बीड़ी इसके बाद इतनी तेजी से सुलगी कि उसने 10 फरवरी को अय्यूब के बैंक में जमा पौने दो करोड़ रुपए की रकम कुर्क कर ली। इसके बाद अय्यूब ने एक बयान जारी किया कि यह पीएमएलए कानून और प्रवर्तन एजेंसियों का दुरुपयोग कर उनकी आवाज को दबाने का एक और उदाहरण है, जो सत्तारूढ़ शासन से सवाल और उसकी आलोचना करती है। राणा ने यह भी कहा कि उनकी कलम कभी खामोश नहीं हो सकती। अब खेल को समझिए। राणा अय्यूब ने 12 अक्टूबर को अमेरिका में भारत में स्वतंत्र प्रेस पर हमले पर एक संगोष्ठी में हिस्सा लिया और इसके अगले ही दिन यानी 13 अक्टूबर को ईडी की बीड़ी सुलग जाती है। उसने आरोप लगाया कि अय्यूब ने केटो प्लेटफॉर्म के जरिए अवैध रूप से दो करोड़ उनहत्तर लाख रुपए जुटाए। इस पर राणा कहती हैं कि वो डरने वाली नहीं है, वो देश में हाशिए पर पड़े लोगों के उत्पीड़न के खिलाफ आवाज उठाती रहेंगी। लेकिन सवाल राणा अय्यूब नहीं है, सवाल है कि दो करोड़ रुपया बड़ा है या बीस हजार करोड़ रुपया। देश को लूटकर खोखला बना देने के उन मामलों का क्या जिसने सबको हिला कर रख दिया, उन घोटालों का क्या जिसकी वसूली आज भी तारीख के पन्नों पर औंधे मुंह गिर रही है। ईडी की बीड़ी न तो कभी उन्हें रोक पाई और न ही कभी वसूली कर पाई। सच यह है कि हजारों हजार करोड़ मोदी सरकार की नाक के नीचे से गायब हो जाते हैं और किसी को भनक तक नहीं लगती। लेकिन ईडी चंदे की चवन्नियों को जोड़कर जुटाए गए पौने दो करोड़ रुपल्ली के रेशे रेशे का हिसाब करने बैठ जाती है। आपको याद होगा मोदी जी ने अपना छप्पन इंच का सीना तान कर बड़े दावे के साथ सत्ता में प्रवेश किया था कि काला धन लेकर वापस आएंगे विदेश से, सबके खातों में पंद्रह पंद्रह लाख रुपया तो ऐसे ही आएगा। लेकिन वो विदेशों से क्या लाते, जो देश में था उसको भी विदेश भेजने का रास्ता खोल दिया। मोदी सरकार के शुरुआती चार सालों में ही नब्बे हजार करोड़ से ज्यादा के बैंक घोटाले हुए, जिसका खुलासा खुद रिजर्व बैंक ने किया था। इस दौरान देश के अलग-अलग बैंकों में छोटे बड़े मिलाकर उन्नीस हजार से ज्यादा घोटाले हुए।
खुद विकास का गुजरात मॉडल घोटालों के गुजरात मॉडल की तरह सामने आया। 6000 करोड़ रुपए का कोयला घोटाला कई घोटालों का बाप है। विजय माल्या, नीरव मोदी, एमी मोदी, मेहुल चौकसी, जतिन मेहता, ये सारे लोग मोदी के राज में देश छोड़कर भागे और ये सारे लोग इन दिनों दुनिया भर के अलग-अलग देशों में मौज कर रहे हैं। गुजरात के दाहेज और सूरत में पानी के जहाज की मरम्मत करने वाली कंपनी एबीजी शिपयार्ड ने देश के 28 बैंकों से कारोबार के नाम पर 28,842 करोड़ रुपए का कर्जा लिया और लौटाने के नाम पर ठेंगा दिखा दिया। लगातार 7 साल तक वो बैंकों को लूटता रहा, लेकिन क्या मजाल की ईडी की बीड़ी कभी सुलगी हो, सवाल ही नहीं उठता। इसकी बीड़ी तब फटाफट सुलगती है जब दूसरी तरफ कोई मुसलमान हो, कट्टरपंथ के खिलाफ बोलने वाला कोई नौजवान हो, भाजपा पर सवाल उठाने वाला कोई मेहरबान हो। इसके बाद तो वो पौने दो करोड़ रुपए क्या, पौने दो रुपए के हिसाब के लिए भी दिल्ली से दौलताबाग एक कर देगी, कुर्की जब्ती कर लेगी, अखबारों रिसालों में बयान दे देगी। राणा अय्यूब पर फंदा इसलिए नहीं कसा गया कि उन्होंने देश लूट लिया है, वो लुटेरे तो मोदी की नाक के नीचे से निकल गए। राणा अय्यूब पर फंदा इसलिए कसा गया है कि वो बोलती बहुत हैं और बोलने वाले लोग बीजेपी के बादशाहों को पसंद नहीं। उन्हें यह देश गूंगा, बहरा और बेहरकत चाहिए। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर दीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India। नमस्कार।